हेलो एवरीवन, आज है 21 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Yes Bank के बारे में। देखिए इनके क्वार्टर टू के नंबर्स आ चुके हैं आज, और नतीजे अगर हम देखेंगे पिछले साल से कंपेयर करोगे तो आपको अच्छे लगेंगे, लेकिन पिछले क्वार्टर के मुकाबले उतने भी अच्छे नहीं हैं। बातचीत करेंगे Yes Bank के बारे में कि सत्रह रुपये का शेयर, जो कि देखने में लगता है कि सत्रह रुपये का है, लेकिन वैल्यूएशन के हिसाब से देखो तो भैया पैंसठ का पी है इसका, तो सस्ता तो कतई नहीं है, हाई वैल्यूएशन के ऊपर बैठा हुआ है ये। तो बात करेंगे कि भैया जिस प्राइस पर है ये, इसके अलावा क्वार्टरली रिजल्ट्स भी जो आए उसके बारे में भी बात करेंगे कि मौके हैं या धोखे हैं, और अगर बनेंगे मौके तो कहाँ पर बनेंगे। देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए सत्रह रुपये का शेयर है और कल हमें यहाँ पर तकरीबन डेढ़ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली ज़रूर थी। पिछले एक महीने में देखें तो पहले बड़े डिक्लाइन से गुजरा, फिर कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेट किया और कल तेज़ी दिखाई थी, लेकिन मुझे लगता है कि जब मंडे को बाज़ार खुलेगा तो गिरावट के साथ ये ओपन हो सकता है Yes Bank का शेयर। जहाँ तक पिछले एक साल की बात करेंगे तो ग्यारह परसेंट का ग्रोथ ज़रूर है, बड़ी रफ्तार आई, बड़े करेक्शन भी बने और अभी अटेम्प्ट करें। देखो यहाँ पर ना ये अगर तेज़ी भी दिखाएगा तो बहुत ही धीरे धीरे बढ़ेगा। अभी कुछ टाइम पहले साढ़े अट्ठारह पे गया था, गिरावट यहाँ पर बनी है और दोबारा ये आपको पंद्रह सोलह पे जाता नज़र आने वाला है। और जो मौके बनेंगे वो पंद्रह रुपए के आसपास बन सकते हैं खरीदारी के, क्योंकि डेफिनेटली मुझे लगता है कि पंद्रह रुपए तक जाना चाहिए और वो वहाँ पर जाता नज़र आ भी रहा है। क्योंकि जहाँ तक इनके नतीजे की बात करें हम तो देखिए रेवेन्यू में तो चलो लगातार ग्रोथ आ रही है, लेकिन प्रॉफिट में दिक्कत है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अभी सितंबर क्वार्टर के जो आज नंबर आए उसके अकॉर्डिंग इनके जो रेवेन्यू थे, टोटल इनकम कह लो, वो सात हज़ार नौ सौ बीस करोड़ की रही। ये लाख में नंबर है, ठीक है, तो करोड़ में अगर देखें तो सात हज़ार नौ सौ बीस करोड़ की इनकम रही, जो इससे पहले के क्वार्टर में सात हज़ार पाँच सौ पचासी करोड़ थी। तो डेफिनेटली थोड़ा सा ग्रोथ ज़रूर आया है इनकम में, और पिछले साल के मुकाबले तो बहुत अच्छा ग्रोथ है, क्योंकि पिछले साल इसी क्वार्टर में छः हज़ार तीन सौ पचास करोड़ के आसपास के इनकी इनकम हुआ करती थी। तो डेफिनेटली ग्रोथ है इनकम वाइज, लगातार ग्रोथ है, लेकिन दिक्कत आ गई है प्रॉफिट्स, प्रॉफिट में दिक्कत है। इस बार का जो प्रॉफिट हुआ है वो सिर्फ दो सौ पच्चीस करोड़ का हुआ है। अगर आप पिछले साल के एक सौ पचास करोड़ से कंपेयर करोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन इससे पहले के क्वार्टर में अगर हम देखेंगे तो तीन सौ चालीस करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट था। तो उसके मुकाबले प्रॉफिट में बहुत बड़ी गिरावट कह सकते हैं कि यहाँ पर देखने को मिल रही है कि प्रॉफिट यहाँ पर काफ़ी हद तक इनका गिरा है, और उसकी वजह जो है वो यहाँ पर भैया इनके जो खर्चे हैं वो है, खर्चे हैं यहाँ पर, वो एक सबसे बड़ी वजह है। इसके अलावा अगर हम देखें तो प्रॉफिट फ्रॉम यहाँ पर जो पहले खर्चे इनके हुआ करते थे वो, वो तकरीबन इस बार जो हुए हैं वो तकरीबन सात हज़ार एक सौ उन्नीस करोड़ के हुए हैं।
जो कि इससे पहले के क्वार्टर में छः हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ के थे। तो खर्चे यहाँ पर इनके बढ़े हैं और यही एक वजह है कि भैया दिक्कत में है ये। और जहाँ तक देखा जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ नहीं है। और एक्चुअली में एक और बड़ी बात है कि जो मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था प्रॉफिट्स, वैसे प्रॉफिट्स भी नहीं आए हैं। यहाँ पर डेफिनेटली इनके इनके अगर आप देखोगे तो ग्रोस एनपीए जो है वो इससे पहले के क्वार्टर में भी दो परसेंट का था, इस बार भी दो परसेंट का है, मतलब कोई उतना बड़ा सुधार नहीं आया। हालांकि पिछले साल इसी क्वार्टर में बारह से तेरह परसेंट का था, तो उसके मुकाबले काफ़ी अच्छा, लेकिन quarter on quarter gross NPA में सुधार नहीं है। नेट एनपीए जो एक परसेंट का था वो अभी भी ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी परसेंट का है, मतलब डेफिनेटली थोड़ा बहुत सुधार यहाँ पर ज़रूर आया है, ये हम कह सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर मनी, अगर सी एन बी सी का अगर हम एनालिसिस देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी इनकी, लेकिन इस बार सिर्फ दो सौ पच्चीस करोड़ का ही इनको प्रॉफिट हुआ। और रीज़न ये है कि भैया लोन बुक और लोअर प्रोविजन यहाँ पर करी गई है। और दूसरी बात जो एक्सपेक्टेशन थी, जो सी एन बी सी का जो पोल था वो ये एक्सपेक्ट करके चल रहा था कि कंपनी का, बैंक का जो प्रॉफिट होगा वो तीन सौ पचास करोड़ के आसपास का होगा, तो भैया उतना नहीं आया है, दो सौ पच्चीस करोड़ का ही हुआ है इस बार का प्रॉफिट। तो डेफिनेटली एस्टिमेट से अगर इतना कम आता है तो मार्केट वो रिएक्ट करता है। भैया कई सारी सरकारी बैंक ने अच्छे खासे प्रॉफिट कमाए हैं, लेकिन फिर भी शेयर गिरे हैं, तो भैया यहाँ पर तो एक्सपेक्टेशन से भी कम आए हैं, तो शेयर में गिरावट तो शायद यहाँ पर आपको देखने को मिल ही सकती है। इसके अलावा सिर्फ इसी के नहीं, जो एमकी ग्लोबल था, ठीक है, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे Yes Bank से तीन सौ तैंतीस करोड़ प्रॉफिट्स एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो वो भी उनसे भी मुकाबले कम आए हैं यहाँ पर। तो जो एक्सपेक्टेशन थी उसके मुकाबले कम आए हैं। और यहाँ पर अगर देखो तो एमकी ग्लोबल ने कहा है कि the slower growth combined with weak margins and elevated provisions are expected to hurt profitability, it however expected slippage to moderate subsequently. तो यहाँ पर सिंपल सी बात है कि वीक मार्जिन यहाँ पर इनको असर करेंगे आने वाले टाइम में, और ये हो रहा है। जहाँ तक Yes Bank को लेकर देखा जाए तो देखो सत्रह रुपया देखने में अच्छा लगा क्या सस्ता है, लेकिन अगर वैल्यूएशन के हिसाब से देखें तो भैया पैंसठ का पी है, सस्ता नहीं है। और जब इतने हाई वैल्यूएशन के ऊपर शेयर ट्रेड कर रहा हो तो नंबर्स अच्छे एक्सपेक्ट किए जाते हैं, और अगर वो नहीं देखने को मिलते हैं तो दिक्कत आती है। यहाँ पे इसका जो मार्केट कैप है वो पचास हज़ार करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। और जहाँ तक बात करी जाए इस बैंक में शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो जो भैया राणा कपूर एंड फैमिली थी प्रमोटर, वो तो यहाँ से एग्जिट कर चुकी है, लेकिन एक भी शेयर गिरवी नहीं, अच्छी बात है ये। यहाँ पर आप देखो पब्लिक बिकवाली कर रही है, पब्लिक की thirty nine point ten percent की होल्डिंग घट के थर्टी एट पॉइंट फोर्टी एट पर आई, और बाद अभी सितंबर क्वार्टर में और घट के ये थर्टी फाइव पॉइंट नाइन्टी पर आ चुके हैं।
तो आपको लग रहा हो कि यार खरीद कौन रहा है, तो ठीक है, तो यहाँ पर एफ आई एल्स ने भी खरीदारी नहीं करी है, 23.79 से घटकर 23.39 पर आए हैं। डी आई एल्स अगर आप देखोगे तो डी आई एल्स ने भी में भी एक्चुअली खरीदारी हुई ज़रूर है, लेकिन म्यूचुअल फंड्स में 0.16% की होल्डिंग 0.14 पर आई है, बिकवाली करी है इन्होंने। पब्लिक बेच रहा है, एफ आई एल्स बेच रहा है, म्यूचुअल फंड्स बेच रहा है, इंश्योरेंस वाले भी बेच रहे हैं। 4.62 से बेचकर 4.59 पर आए। तो अदर डी आई एल्स यहाँ पर, और यहाँ पर एस बी आई इसी में है, ठीक है, जो एस बी आई का पोर्शन है वो इसी में है। 32.95% की जो होल्डिंग थी वो बढ़ाकर 35.98 पर आ गई। तो भैया अदर डी आई एल्स खरीद रहे हैं, बाकी हर कोई बेच रहा है। यहाँ पर देखिए ओवरऑल इस बैंक को लेकर मैं कहूँगा कि बर्बाद होने वाला बैंक नहीं है, काफ़ी सारा पैसा इसने ऑलरेडी रेज कर लिया है और कंपनी बैंक जो है वो अभी भी अच्छा खासा कैश है उनके पास, रिजर्व है, जो लॉन्ग टर्म के लिए कोई दिक्कत नहीं देगा। लेकिन हाँ, जो नंबर्स आ रहे हैं वो डेफिनेटली इनको परेशान करेंगे आने वाले कुछ क्वार्टर तक, और मंडे से मुझे लगता है कि यहाँ पर गिरावट बनेगी। अब तक हमने पिछला हफ्ता हमने देखा कि जो पी एस यू, स्मॉल कैप और मिड कैप बैंक्स थे वहाँ पर बड़े करेक्शंस देखने को मिले, और यहाँ पर Yes Bank जो कि ऑलरेडी काफ़ी हाई वैल्यूएशन के ऊपर बैठा हुआ था, 65 के पी के ऊपर बैठा हुआ था और मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था अच्छे नतीजे जो कि आए नहीं है प्रॉफिट वाइज, तो कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट कल होगा ज़रूर, कल गिरावट के लिए तैयार रहना पड़ेगा, ये मेरा मानना है। इसके अलावा मुझे लगता है कि जो खरीदारी के मौके हैं यहाँ पर मैं मानता हूँ कि 14-15 रुपये का लेवल एक इनिशियल सपोर्ट वहाँ पर नज़र आता है, और अगर ये वहाँ पर मिलता है तो खरीदारी के मौके बनेंगे। लेकिन अगेन मैं कह दूँ अभी भी यहाँ पर बाई तभी करें जब आपका नज़रिया 3 से 4 सालों का हो, क्योंकि अभी भी एक साल तक ये ऐसे ही रहेगा, ये मूव नहीं करने वाला है, नहीं करने वाला है ये मूव। तो यहाँ पर आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म का हो तो 15 रुपये के आसपास मिले थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। उसके बाद हर 2 रुपये की गिरावट पर धीरे धीरे चाहो तो ऐड करो, लेकिन उतना ही करो जितना अगर डूब भी जाए तो आपको दिक्कत ना हो। अपने पोर्टफोलियो का बहुत बड़ा अलोकेशन भी इसको नहीं करना चाहिए, क्योंकि फंडामेंटली देखा जाए तो थोड़ी सी वीक यहाँ पर पड़ती नज़र आ ज़रूर रही है। लेकिन साथ में ये भी कह दूँ कि अगर शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री कर रहे हो मत करो, दूर रहो। अगर आपका नज़रिया 2-3 साल का है तो ही यहाँ पर आना। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स यहाँ पर, जिनमें से एक है कि जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट के साथ। ये वही लोग हैं जो शेयर बाजार में बड़ा गेम खेलते हैं। इनके पोर्टफोलियो में ज़्यादातर आपको स्मॉल कैप और मिड कैप ही नजर आएंगे। तो देर किस बात के, लिंक डिस्क्रिप्शन में, Coupon Code का फायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आपको तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Yes Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। जो नतीजे आए हैं उसके बारे में भी आप, आपका क्या ओपिनियन है वो भी मुझे लिख कर ज़रूर बताइएगा। Thank you.